नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Shastri स्वागत करता हूं आपका। अपनी ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आज vipreet rajyoga के बारे में चर्चा करेंगे। ये जो हम चैनल चला रहे हैं इसमें हम ज्योतिष सिखा रहे हैं और ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला में आपका स्वागत है। अक्सर बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं कमेंट्स में भी कि क्या हमारी kundali में vipreet rajyoga बन रहा है। तो आप लोगों को समझाने के लिए और ज्योतिष को आगे बढ़ाने के लिए ये टॉपिक मैं चुन के आया हूं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। vipreet rajyoga ये kundali में कैसे निर्माण होता है, किस तरह के इसके प्रभाव देखने को मिलते हैं और कैसे आप समझ सकते हैं, यही मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखिए, जो vipreet rajyoga होता है ये कोई ऐसा राजयोग नहीं होता ये बन गया और आपको एकदम से बहुत ऊंचाइयों पे ले जाएगा, नहीं। ये इनिशियल स्टेज में आपको स्ट्रगल देता है, परेशानी देता है, उसके बाद अपनी कमियों को देख के फिर आप जिंदगी में आगे बढ़ते हैं, इस तरह के रिजल्ट देता है। कुछ इसकी कंडीशंस बनती हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो देखो, सबसे पहले लगन को समझिए। यहाँ पे मैं चंद्र kundali की बात नहीं कर रहा हूँ, लगन kundali की बात कर रहा हूँ। तो तीन लिखा है लगन में, ये मिथुन लगन की kundali है। सबसे पहले आप लगन को समझिए। और एक से लेके बारह लगन होते हैं, यहाँ पे तीन लिखा है तो मिथुन लगन है। अब ये एक से लेके कुछ भी हो सकती है, मेष लगन हो सकती है, वृषभ लगन हो सकती है, कर्क लगन हो सकती है, सिंह लगन हो सकती है, कन्या लगन हो सकती है, तुला लगन हो सकती है, वृश्चिक लगन हो सकती है, धनु, मकर, कुंभ और मीन। एक से लेके बारह कोई भी लगन हो, आपको समझाने के लिए मैंने तीन लिखा है, तो यानी मिथुन लगन की kundali में। तो सबसे पहले जो कंडीशन है, लग्नेश मजबूत होने चाहिए। इसका मतलब यह है, तीन लिखा है तो मिथुन लगन हुई, मिथुन लगन के जो स्वामी बुध देव, विद्या केंद्र त्रिकोण में बली, ये मस्ट है। अगर लग्नेश दोष हुआ, अगर लग्नेश ही कमजोर हो गया तो फिर विपरीत राजयोग को कोई फायदा नहीं। तो लग्नेश मजबूत होना चाहिए। कैसे? केंद्र त्रिकोण में, जैसे यहाँ पे बुध अपने खुद की राशि में भद्र नामक पंच महापुरुष योग बना दिया, और आप ये समझिए कि किशोर अवस्था में है, यानी दस से बीस, बारह से अठारह के बीच में डिग्री होती है, पर आप दस से बीस के बीच में मान लीजिए, फिर भी कोई दिक्कत नहीं। तो बुध अपनी मजबूत स्थिति में। अब आपको त्रिक भाव को समझना है। छठा, आठवें, बारहवां जो होता है त्रिक भाव होता है। इसके स्वामी अगर खुद इन्हीं भाव में बैठ जाए, यानी छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी इन्हीं किसी तीस भाव में बैठ जाए तो ये कंडीशन फुलफिल हो जाती है। अब इस kundali से समझ लीजिए। तो सबसे पहले आप छठा भाव खराब भाव होता है, यानी खराब भाव के स्वामी, खराब भाव के स्वामी खराब भाव में बैठ जाए। छठा भाव रोग, ऋण, शत्रु, दुर्घटना, परेशानी, कोर्ट कचहरी को दर्शाता है, गुप्त शत्रु को दर्शाता है। हाँ, अष्टम भाव मृत्यु तुल्य कष्ट, ऑब्स्टेकल्स और भारी बहुत ज्यादा कष्ट, या फिर हम कह सकते हैं बड़ी बीमारी को दर्शाता है। बारहवां भाव हानि को दर्शाता है, कोर्ट कचहरी को दर्शाता है, मानसिक अशांति को दर्शाता है, साथ ही साथ अत्यधिक खर्च को दर्शाता है। ये चाहे मेडिकल एक्सपेंसेस पे जो खर्चे होते हैं या किसी भी चीज पे।
तो एक तो आपने समझ लिया लग्नेश मजबूत होने चाहिए। अब छठे भाव के जो स्वामी है, आठ लिखा है तो वृश्चिक राशि के स्वामी हुए मंगल। मंगल अगर छह आठ बारह में बैठे हो, अब जैसे देखिए छठे भाव के स्वामी मंगल अष्टम भाव में बैठ गए। अब अष्टम भाव के स्वामी कौन से हुए? शनिदेव, क्योंकि दस लिखा है तो शनि है। अब इसी प्रकार दो लिखा है बारहवें भाव में, वृषभ राशि हुई, स्वामी शुक्रदेव हुए तो शुक्रदेव यहाँ बैठ गए। ये नहीं कि इन तीनों के स्वामी हो तभी बनेगा, तीनों में से कोई एक भी हो, वो जो है अकेला ग्रह विपरीत राजयोग बनाएगा। सपोज करो सिर्फ यहाँ पे मंगल हो, शुक्र और शनि नहीं है, तो यहाँ पे मंगल विपरीत राजयोग बना रहे हैं। आपको समझाने के लिए मैंने तीनों के स्वामी ही कि तीनों के स्वामी, तीनों भाव के स्वामी तीनों भाव में बैठे, ताकि आपको और आसानी से समझ में आ जाए और तीनों के बारे में भी मैं आपको बता सकूं, इसलिए ये एग्जाम्पल लिया है। अब अगले एग्जाम्पल ले लेते हैं मंगल का। तो बुध यहाँ पे बैठे, एक कंडीशन बन गई और छठे भाव का जो स्वामी है मंगल, वो ऊंच का होकर मंगल में अष्टम भाव में बैठ गया। अष्टम भाव जो है कष्ट को दर्शाता है, तो इनिशियल स्टेज में कष्ट को दर्शाएगा, बाधा को दर्शाएगा। मंगल भूमि का कारक होता है, भूमि को लेकर दिक्कत होगी। मंगल कर्जे का कारक होता है, कर्जे को लेकर दिक्कत होगी। मेहनत का कारक होता है, मेहनत नहीं कराएगा या मेहनत विफल जाना, इस तरह के योग आपको देखने को मिलेंगे। बट अगर लग्नेश मजबूत है और मंगल यहाँ पे ऊंच के आके बैठ गए, तो एक निश्चित अवधि के बाद आपको मंगल यहाँ फायदा भी देगा, यानी भूमि को लेकर दिक्कत देगा, मेहनत के बाद अच्छे रिजल्ट आएंगे। स्पोर्ट के क्षेत्र में, मेहनत के क्षेत्र में, भूमि के क्षेत्र में, प्रशासनिक चीजों के क्षेत्र में आपको फायदा, राजयोग जैसे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ साथ अष्टम भाव के स्वामी है शनि। शनि आपकी कुंडली के अंदर भाग्येश भी होते हैं और बैठे हैं छठे भाव में, छठे भाव में, छठा अष्टम भाव में भाग्येश भी और अष्टमेश भी। एक चीज मैं और बताता हूँ, जो भाग्येश होता है उसको त्रिक भाव का दोष नहीं लगता, या पंचमेश होता है उसको त्रिक भाव का दोष नहीं लगता, लग्नेश को भी त्रिक भाव का दोष नहीं लगता। यानी अगर एक राशि यहाँ पे, जैसे कि अगर यहाँ पे ग्यारह है तो कुंभ राशि और मकर राशि दोनों के स्वामी शनिदेव हुए, तो क्योंकि लग्नेश है शनिदेव तो त्रिक भाव के स्वामी का उनका त्रिक भाव का दोष नहीं लगेगा। इसी प्रकार जो शनिदेव है वो भाग्येश है और अष्टमेश भी, यानी खराब, सबसे खराब फल भाव भी उन्हें और सबसे अच्छा भाव भी उन्हें मिला, तो क्योंकि लग्ने त्रिकोण के मालिक है तो अष्टम का दोष नहीं लगेगा। बट क्योंकि अष्टमेश भी और शनि यहाँ पे बैठ गए तो इसलिए प्लेसमेंट खराब हो गया, तो इसलिए अशुभ हो गए। पर यहाँ पे उन्होंने विपरीत राजयोग बना दिया। ज्योतिष आपको धीरे धीरे समझ में आएगी। तो ऐसा क्या होगा, तो शुरू शुरू में शनि जो है परिश्रम के कारक होते हैं, तो बहुत ही ज्यादा मेहनत करने के बाद रिजल्ट ना मिल पाना, भाग्य का साथ नहीं मिल पाना, क्योंकि भाग्य इसमें है, और बहुत मेहनत करने के बाद भी रिजल्ट ना मिल पाना, भाग्य का पूर्ण रूप से साथ नहीं देना मिलना, पिता का लाभ ना मिल पाना, उच्च शिक्षा में बाधा, परिश्रम के बाद रिजल्ट ना मिलना और हानि होना, व्यय होना, खर्चे होना। पर एक निश्चित अवधि के बाद भाग्य उदय होना शुरू हो जाएगा। जिस क्षेत्र में हाथ डालेंगे उसमें भाग्य आपका साथ देगा। इसी प्रकार शुक्र, जो कि तमाम सुख के कारक है, अगर मिथुन लगन के अंदर उनकी बारहवीं जो राशि हो, बारहवीं जो भाव है उसमें उनकी राशि बैठी और पंचमेश भी है, क्योंकि त्रिकोण के स्वामी हो गए तो द्वादश का उनको दोष नहीं लगेगा, पर द्वादश क्योंकि त्रिको, क्योंकि उनको त्रिक भाव के भी स्वामी है और वो आके बैठ के खुद अशुभ भाव में, छठे भाव में तो उन्होंने भी विपरीत राजयोग बना दिया। तो ऐसे में क्या होगा? संतान को लेकर चिंता, पढ़ाई में दिक्कत, सुखों में कमी, परेशानी, ऑब्स्टेकल्स, कोर्ट कचहरी, गुप्त शत्रु, हर चीजों में बाधा, गुप्त रोग या इंटरनल डिसीजेस हम, हम कह सकते हैं। और एक निश्चित अवधि के बाद भाग्य पूर्ण रूप से साथ देना पड़ेगा, आकस्मिक लाभ मिलेगा, तब सभी सुख की आपको प्राप्ति होने लगेगी और आपको फायदा होगा। तो इस तरह से आप जो है विपरीत राजयोग को समझ सकते हैं। अगर उस किसी ग्रह की अगर दशा चल रही हो, विपरीत राजयोग बना हो, तो उस ग्रह का आप बीज मंत्र करिए, आपको फायदा होगा। दान मत करिए, क्योंकि अगर मिथुन लगन के अंदर अगर शुक्र का और शनि का आप दान करेंगे तो ये अच्छे भाव के स्वामी भी हैं, प्लेसमेंट खराब है, इसलिए दान ना करिए, इनका बीज मंत्र करिए तो आपको फायदा होगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल का चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।